तो सर हमारा चैप्टर का नाम क्या है सर? कॉस्ट शीट है, ठीक है ना। सर ये कॉस्ट शीट होता क्या है हम देखेंगे, सारी चीजें देखेंगे। हालाँकि ये चैप्टर ना आपको बुक में, जिस बच्चे के पास, अगर किसी के पास बुक होगा ना, तो बुक के अंदर ये देखने को इस नाम से नहीं मिलेगा। ये चैप्टर बुक के अंदर इंट्रोडक्शन में है या फिर जर्नल प्रिंसिपल, जर्नल प्रिंसिपल के नाम से एक चैप्टर है, चैप्टर नंबर वन किताब में आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा, ठीक है, क्लियर है। तो पहले कई बच्चे ढूंढते हैं तो उनको नहीं मिल पाता, तो मैंने पहले क्लियर कर दिया। चलिए सर, कॉस्ट शीट क्या है और कैसे है। देखो कॉस्ट शीट बेसिकली, कुछ बच्चों का हैंड रेज आ रहा है, तो अभी हैंड रेज का तो कोई है नहीं, मतलब जो बच्चे गलती से कर भी रहे हैं तो उसे डिस्कनेक्ट कर दीजिए। अभी हम आगे जैसे जैसे बढ़ेंगे वैसे वैसे सारी आपकी समस्याओं का सॉल्यूशन करते जाएँगे। कॉस्ट शीट की हम बात करें sir, what is the cost sheet? तो कॉस्ट शीट बेसिकली हमारा एक प्रॉफिट एंड लॉस है। ये है क्या हमारा सर? एक प्रॉफिट एंड लॉस। मैं छोटे छोटे से सवालात पूछूँगा आपसे और आपको उसके जवाब देने हैं। आप मुझे जवाब दीजिए कि प्रॉफिट एंड लॉस में से जो आंसर निकलता है वो क्या होता है। प्रॉफिट एंड लॉस में से जो आंसर निकालते हैं हम, वो आंसर क्या होता है? कौन बच्चा बताएगा, फटाफट बता दीजिए। जो प्रॉफिट एंड लॉस में से आंसर निकालते हैं वो क्या होता है? नोटिफिकेशन आ रहा है, इसको थोड़ी देर के लिए क्लोज करते हैं। आ, तुषार का कहना है सर प्रॉफिट आएगा, बच्चे का कहना है सरप्लस आएगा, नेट प्रॉफिट आएगा, बिल्कुल सही। तो यहाँ से जो रिजल्ट आएगा सर वो आएगा दैट इज हमारा या तो फाइनली निकलेगा प्रॉफिट, या फिर आप सभी नोन जानते हो क्या निकलेगा हमारा लॉस, ठीक है। तो जो प्रॉफिट एंड लॉस होता है वो एज अ फाइनेंस में होता है, एज अ फाइनेंस में, ठीक है ना। जैसे कि थोड़ा सा समझते हैं, एक हमारा होता है फाइनेंस अकाउंटिंग, ठीक है ना, एक होता है फाइनेंस अकाउंटिंग, और अभी जो हम सीख रहे हैं that is cost accounting, cost accounting.
अभी जो सीख रहे हैं दैट इज Cost Accounting. दो अलग अलग अकाउंटिंग हो गई, एक फाइनेंस अकाउंटिंग और अभी जो सीख रहे हैं that is cost accounting. Finance accounting की जो सबसे ज्यादा नॉलेज होती है उसे उसे एक चार्टेड अकाउंटेंट कहते हैं। जो सीए बनता है मानते हैं उनको नॉलेज है। Cost Accounting की जो सबसे ज्यादा नॉलेज है उसे हम आई सी डब्ल्यू ए, हालांकि ये पुराना नाम है, नया नाम सी एम ए हो गया है। मैं सी एम ए इसलिए नहीं बोल रहा क्योंकि एक और कोर्स का नाम सी एम ए है, ठीक है, ये है। अब अगर मान लो एक मारुति कंपनी, मारुति, अब मारुति कौन सा जो चलती है कार वाली कंपनी को लिख रहा हूं मैं, कार वाली कंपनी है ये सर। जो कार वाली कंपनी है वो कार वाली कंपनी अपना मैन्युफैक्चरिंग करती है, मैन्युफैक्चरिंग करती है। जो मैन्युफैक्चरिंग करती है ये कार वाली कंपनी, अब इस एक प्रोडक्ट का कॉस्ट, प्रोडक्ट का कॉस्ट कैसे डिफाइन करेगी? तो इस प्रोडक्ट को कॉस्ट को डिफाइन करने के लिए हम बुलाएंगे स्पेशलिस्ट, और जिसने आईसीडब्ल्यूए कर रखा होगा इसको बुलाएंगे, चल भाई तू आजा फटाफट से हमारी कॉस्टिंग निकाल और तेरे को हम जॉब पे रखेंगे। इसका काम ये रहेगा। इसके बाद मारुति कंपनी यानी कार वाली कंपनी को अपना प्रॉफिट एंड लॉस भी जानना है, तो प्रॉफिट एंड लॉस को जानने के लिए एक चार्टेड अकाउंटेंट को सबसे ज्यादा नॉलेज होगा, हम इसको पकड़ के लाएंगे, हाँ भाई सीए चल फटाफट से तू मेरा प्रॉफिट एंड लॉस बता। अल्टीमेटली प्रोडक्ट का कॉस्ट बताते टाइम पे जो आईसीडब्ल्यूए करता है उसे सारे के सारे एक्सपेंस तो इन्वॉल्व करने ही पड़ते हैं, लेकिन कुछ ऐसे खर्चे होंगे जो कि इन्वॉल्व नहीं होगा। अब यहां दो डिपार्टमेंट में बट गया सर, अगर कहानी को मोरल समझे आप तो भैया दो कहानी हो गई, एक हो गया हमारा सीए और एक हो गया हमारा सीडब्ल्यूए। एक ये वाली अकाउंटिंग हो गई, ये वाली अकाउंटिंग। इन दोनों का आपस में ना लड़ाई झगड़ा बड़ा रहता है। सीए जब अकाउंटिंग करेगा तो सीए जब अकाउंटिंग करेगा तो सीए बोलेगा कि भैया सामान कितने का था बताओ मुझे, और जब सीए में अकाउंटिंग करेगा तो वो सिर्फ और सिर्फ सामान कितने का था वो बताएगा, यानी एक प्रोडक्ट का कॉस्ट बताएगा। और सीए बस उस कॉस्ट को क्या लिख देता है यहां पे, टू परचेज का नाम से लिख देता है। तो ऐसे सिचुएशन में दोनों अकाउंटेंट का अपना अलग-अलग है। तो जो कॉस्ट अकाउंटेंट वाला है वो सीए वाली कोई अकाउंटिंग नहीं करेगा, वो बोलेगा भाई मैं तेरा काम क्यों करूं, मुझे तो सैलरी जो मिल रहा है वो किसका मिल रहा है, Cost Accounting का, तो मैं क्यों निकालूं profit and loss, finance cost क्यों जोड़ूं। तो फाइनेंस जितने भी होंगे वो सीए, जैसे कि profit and loss, balance sheet ये बनाएगा, लेकिन कॉस्ट वाला भी अपना एक बताएगा तो ये जो कॉस्ट वाला बनाएगा ना अपना प्रॉफिट एंड लॉस, वो तो point of view cost sheet के हिसाब से बनाएगा, और जो फाइनेंस वाला अपना बनाता है वो किसके हिसाब से बनाता है, प्रॉफिट एंड लॉस। तो हम सीख रहे हैं cost account. Cost account क्या है सर? एक प्रॉफिट एंड लॉस ही है अगर समझे तो, लेकिन इन प्रॉफिट एंड लॉस को बनाते समय पे सारे खर्चे को नहीं लिया जाएगा, कुछ खर्चे को इग्नोर कर दिया जाएगा, जो कि खर्चा निकालना एक सीए का काम है। उस खर्चे को कॉस्ट अकाउंटेंट बोलेगा भाई मैं नहीं देखूँगा इस खर्चे को, तू ही देख, मेरा तो इससे लेना ही देना नहीं है। जिस खर्चे से रिलेटेड इसका काम होगा सिर्फ उस खर्चे को इनकॉर्पोरेट करेगा। अब मुद्दे की बात है सर, इसका कौन-कौन सा स्कोप क्या है, इसका कौन-कौन सा एरिया है खर्चे वाला, वो सारी बातों को हम देखेंगे। तो सर फिर से आ जाइए, क्या सीख रहे हैं सर? Cost sheet. एक प्रोडक्ट का कॉस्ट कितना होगा। सबसे पहले देखो ये नाम है यहाँ शीट। शीट का मतलब क्या है? कॉस्ट का मतलब प्रोडक्ट की कीमत। हम इसमें प्रोडक्ट की कीमत निकालने सीखेंगे। शीट का मतलब होता है कि किसी भी काम को एक पेपर पे करना, और हमारा जो फॉर्मेट है कुछ इस तरीके से हम बनाएँगे, एक अच्छा सा बढ़िया फॉर्मेट बना लेंगे, और कुछ इस तरीके से हम जैसे इस फॉर्मेट में हम कर देंगे। तो that is ये हो गया हमारा शीट। और ये शीट पे किस चीज का काम करेंगे? कॉस्ट का, तो नाम पड़ गया cost sheet. सिंपल सी बात है, सारे खर्चे लिख लेंगे हम, सारे खर्चे लिखते जाएँगे, लिखते जाएँगे, लिखते जाएँगे, लिखते जाएँगे, लिखते जाएँगे, लिखते इसको टोटल कर लेंगे। क्या फॉर्मेट होगा एग्जैक्ट बताऊँगा, अभी तो ओवरव्यू दे रहा हूँ। फिर यहाँ पे क्या लिख लेंगे सर? सेल्स लिख लेंगे, और इन दोनों में से टोटल खर्चे को और सेल्स में से माइनस जो करेंगे वो क्या निकल के आ जाएगा सर? हमारा प्रॉफिट आ जाएगा निकल के। क्या आ जाएगा हमारा? प्रॉफिट। फॉर्मेट यही रहेगा। अब हम बात करते हैं कॉस्ट। कॉस्ट वाला का इतना डिटेल काम होता है ना, आप भी देख के हैरान हो जाओगे। जो कॉस्ट होता है ना, उस कॉस्ट का हमें अंदाजा लगाना है कि कैसे कैसे होगा। अब मैं इस कॉस्ट को कुछ पार्ट्स में बांट देता हूं। चलिए मान लेते हैं कि एग्जाम्पल ले लेते हैं, इसे एग्जाम्पल से समझेंगे, ठीक है। मान लेते हैं आप, ये आप हो यानी यू, ठीक है। आपका मन किया, आपके मन में आया कि यार कुछ खाया पिया जाए, और आपने डिसाइड किया कि हम एक काम करते हैं, मैकडी चलते हैं और बर्गर खाएँगे। डिसाइड किया मैकडी चलते हैं, बर्गर खाएँगे, और मैकडी चल के बर्गर खाना है। जी हाँ, मैकडी चल के बर्गर ही खाना है आज, और कुछ भी नहीं खाना। आपके नियर बाय आपने ये रहा आपका एक मैकडी, ये रहा मैकडी।
ऐसे लिखते हैं ना, एमडी लिखते हैं शायद, वो एमसी लिखते हैं। भैया हम तो गए नहीं, अब पता नहीं, बस नाम सुना है। एमसीडी होता है शायद, जो भी है मैकडी है, ये मैकडी है, ठीक है। आप यहां से चल के जाओगे, ये मान लो रास्ता है, ये रास्ता मैकडी की तरफ जा रहा है और ये आप मैकडी पे चल के जाओगे। और जब आप यहां चल के जाओगे ना, ध्यान से सुनना, जब यहां आओगे तो यहां एक आपको गार्ड मिलेगा जो आपके आते ही सबसे पहले आपको क्या करेगा, वेलकम। वेलकम समझते हो ना, हेलो सर कैसे हैं। और आप धीरे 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 कहाँ चले जाओगे, अंदर। अंदर जाने के बाद आपके सामने एक काउंटर नजर आएगा। इस काउंटर के पास जाके अपने मन मर्जी से पढ़ोगे, क्या बोल रहे हैं, नहीं बोल रहे, क्या है नहीं है। हालांकि वहां पे मैंने ये बात तो देखा है कि जो काउंटर पे होते हैं वो भले ही पार्ट टाइम जॉब कर रहे हो या इतना नहीं, उनको प्रोडक्ट के नाम इतने स्टाइलिश तरीके से बोला जाता है कि सामने वाला बंदा कंफ्यूज हो जाता है, बोलता है भाई जो है उसने कुछ बोला दे दे, ठीक है। मतलब वो स्पेशलिस्ट है भाई। अब इतने सारे नाम होंगे जितने नाम आपने कभी सुने नहीं होंगे। आपको तो भैया सिंपल सा एक बर्गर लेना है, बर्गर में भी इतनी वैरायटी बता देते हैं, हम सोचते हैं यार क्या लेना है, अब क्या खाएं, मन भी नहीं करता, अब चलो भाई बाहर ही चलो। तो ऐसे सिचुएशन में यहाँ पे मेन्यू का एक ऐसा डिटेल है ना जो आपको कंफ्यूज कर रहा है। आपको बड़ी समझ में एक चीज आई, सबसे सस्ती कौन सी है ये बता दो भाई तुम। और सस्ती वाली देख के एक टेबल पे आप यहाँ बैठ गए चेयर लेके, और यहाँ पे आप बैठ के एक बर्गर आपको सबसे सस्ता मिला, वो भी निन्यानवे रुपए का। सबसे सस्ता कितने का मिला? निन्यानवे रुपए का आपको मिला, और निन्यानवे रुपए का आप यहाँ पे खाने लगे। और निन्यानवे रुपए का, एक सेकेंड, सीधी सी बात है, आपने ये बर्गर खाया। अब बर्गर को खाने के बाद, और यहाँ पे भाई साहब फुल्ली एसीड लाइटें इतनी, जहां पे इतनी सेल्फी ले ली हमने, जो लग रहा था कि कितनी बढ़िया आ रही है, हमारे कैमरा कितना अच्छा हो गया यहाँ पे आके, ठीक है। तो हमारा सारा का सारा यहाँ हम पूरे तरीके से, लेकिन बर्गर खाते खाते हमारे माइंड के अंदर, हमारे माइंड के अंदर कुछ क्वेश्चन मार्क आया, यार ये निन्यानवे रुपए का, निन्यानवे रुपए का कैसे हो सकता है? ये जो बंद है, ये जो बंद है, इस बंद की बात करें तो ये तो भैया चालीस रुपए के चार दिखे हैं मैंने, और नहीं तो मान लो बहुत अच्छी क्वालिटी की लगा रहा है तो एक बंद की कीमत मान लेते हैं कि बीस रुपए, बीस रुपए से ऊपर तो हो ही नहीं सकता। और इसके अंदर जो टिक्की है वो मेरे ख्याल 200 ग्राम आलू होगा, 200 ग्राम आलू होगा इसके अंदर, इससे ज्यादा तो है नहीं कि आधा एक किलो डाल दिया हो। टमाटर 50 ग्राम, तो अल्टीमेटली आलू वालू जो इसके अंदर डाला हुआ है वो पांच रुपए का मान लो, भैया दस रुपए किलो आलू मिल रहा है मार्केट में, तो पांच रुपए का आलू आलू लगा लो आप। इसके अंदर सॉस वगैरह भी लगा लो तो भैया पांच रुपए वो भी जोड़ लो, इसके अंदर सॉस वगैरह भी डाला होगा। ऐसे सिचुएशन में हम क्या करते हैं, कई बार जब महंगा होता है तो चार पांच सॉस और ले लेते हैं, दे भाई पैसे पूरे वसूलने हैं, ठीक है ना, चाहे खाने हो चाहे नहीं खाना हो, रख लिया चल ठीक है। तो भाई सॉस ले लिया, अब मान लो आपने पांच सॉस एक्स्ट्रा भी ले लिया पांच रुपए। अब हिसाब किताब आपने लगाया कि भाई बीस रुपए का आलू और पांच रुपए का इसका, आ, नहीं बीस रुपए का बंद और पांच रुपए का इसका आलू और पांच रुपए का इसका सॉस। आपने बोला भैया इसकी कीमत तो तीस रुपए ठीक थी, चल मान लेते हैं भाई इतने दूर होगा, पचास दे दे तो मजा आ जाए, पचास या चालीस रुपए होता ना तो यहाँ भीड़ लगी रहती। हमने ये कैलकुलेशन किया, तो ये कैलकुलेशन हमने जो किया वो हमें जो दिखाई दिया, जो हम सोच सकते थे, हम सिर्फ उसी चीज को देख सकते थे जो कि हमें दिखाई दिया, हमने कैलकुलेशन किया। लेकिन आप इस कैलकुलेशन को करने में जो यहाँ पे गार्ड ने आपको सल्यूट किया था, इसकी सैलरी बीस हजार रुपए है, ये आपने नहीं जोड़ा। जिस टेबल पे बैठ के खा रहे हो इसका डेप्रिसिएशन भी लगता है, ये टेबल पांच हजार रुपए का है, ये नहीं जोड़ा। जो यहाँ पे व्यक्ति आपको बता रहा था, जो इसका एम्प्लॉय था, उसकी भी सैलरी कहीं ना कहीं, बहुत सारे एम्प्लॉय होते हैं, बीस हजार उसको नहीं जोड़ा। ये जो लाइट में आप फोटो खिंचवा रहे थे, उस लाइट का भी महीने का किराया, बिजली बिल आता होगा, मान लेते हैं कि तीस हजार रुपए, जो नहीं जोड़ा। जहां पे ये मैकडी है, एक हमेशा अच्छे जगह पे होता है जहां लोकेशन वाइज रेंट ज्यादा होता है, इसका रेंट एक लाख रुपए वो नहीं जोड़ा। आपने सिर्फ जोड़ा तीस रुपए का होना चाहिए और दस लगा के चालीस, यानी यहां पे आपने कुछ चीजों को तो बिल्कुल ध्यान से कैलकुलेशन कर लिया और कुछ चीजों के आपके दिमाग में तो है लेकिन उसका गणित लगाना बड़ा मुश्किल है। मैं बोलूं बताओ गार्ड का सैलरी का कितना आपके बर्गर पे आया, बताओ। गार्ड की सैलरी पच्चीस हजार है तो आपने एक बर्गर लिया तो एक बर्गर पे कितनी कॉस्ट आई, तो नहीं बताया जा सकता भाई कितना है। बिजली का बिल तीस हजार है तो भाई आपने बिजली के बिल में खाया, लाओ तीस हजार रुपए बर्गर के साथ, बर्गर तो निन्यानवे रुपए का है, तीस हजार बिजली का बिल भी तो आप थोड़ी ना दे दोगे। लेकिन दुकानदार को अगर ये सारी चीजें अपने पॉकेट से भरता रहे और बर्गर आपको तीस रुपए का ही देता रहे तो दुकानदार तो लॉस में ही जाएगा अल्टीमेटली फाइनली। तो एक ऐसे खर्चे से जो आपको दिखाई देने लग गया, तो वो खर्चे जो आपको दिखाई दे रहा है, ऐसे खर्चे को बोलते हैं यहाँ पे डायरेक्ट एक्सपेंस।
यहां क्या बोलते हैं? और कई बार आप पैकिंग भी करवाते हो, ध्यान होगा आप पैकिंग करवा के घर ले जा रहे हो तो पैकिंग में रैपर वगैरह अच्छे से बॉक्स वगैरह में देता है, वो खर्चे भी है, ठीक है ना। तो एक खर्चा हमें डायरेक्ट, और जो खर्चे हम सोच नहीं रहे थे कि हमारे ऊपर कितना आएगा, जैसे इस गार्ड की सैलरी, जैसे बिजली बिल, जैसे लाइटिंग का खर्चा या टेबल का खर्चा, ऐसे खर्चे जिसके बारे में नहीं सोच रहे हैं, दैट इज इनडायरेक्ट एक्सपेंस। पहले तो एक्सपेंस की कैटेगराइज मैंने कर दिया है, आप सबसे पहले समझिए डायरेक्ट एक्सपेंस क्या है, इनडायरेक्ट एक्सपेंस क्या है। डायरेक्ट एक्सपेंस वो है जो आपके दिमाग में झट से कैलकुलेट कर लेते हो, और इनडायरेक्ट एक्सपेंस वो है जिसका तो आपको ख्याल भी नहीं आता या फिर आता है और आप कैलकुलेट नहीं कर पाओगे। ऐसे थोड़ी निकाल लेंगे भाई गार्ड तेरी सैलरी मेरे बर्गर पे कितना होगा, मैं थोड़ी बता सकता हूँ, वो तो वो तो दिन भर में कस्टमर के ऊपर होगा, ठीक है। सिंपल सी बात है। अब आपने सुना होगा, कई बार ऐसा सुना होगा कि भाई आईफोन लेते हैं, आईफोन का बनाने का खर्चा बीस तीस हजार आता है, बेचते डेढ़ लाख रुपए में है, तो बीस तीस हजार रुपए तो आप कॉस्ट जोड़ रहे हो उसके, उसके बाद सेल्स, प्रमोशन, इतने सारे चीजें होती हैं, आउटलेट्स, इतने सारी, वो सारे खर्चे आप भूल जाते हो उसको करने के लिए, ठीक है ना। मैं एक एग्जांपल लेता हूं, मान लो मैंने ये कैलकुलेटर लिया तीन सौ रुपए का, आपके सामने कैलकुलेटर है, अगर मैं इसकी कॉस्टिंग निकालने दूं तो आप बोलोगे ये प्लास्टिक का बटन है, बीस रुपए का बटन होगा, डिस्प्ले है, चलो टेक्नोलॉजी वाली है, सौ रुपए का डिस्प्ले होगा, मान लेते हैं एक पल को, बैटरी वैटरी बीस तीस डेढ़ सौ रुपए का पड़ रहा है। लेकिन हम भूल गए कि इसके मार्केटिंग पे भी खर्चा है, इसके एडवर्टीजमेंट पे भी खर्चा है, हम भूल गए कि इस फैक्ट्री के बाहर गार्ड भी खड़ा है जिसकी सैलरी को तो हमने जोड़ा ही नहीं, हम ये भूल गए कि इसको पैकिंग करके पॉलिश भी किया जा रहा है, उसका खर्चा हमने लिया ही नहीं, हम ये भूल गए कि पन्नी के अंदर डाला जा रहा है, आपके लिए तो वो पॉलीथिन यूजलेस है, आपने देखा ऐसे फेंक दिया, बात खत्म, लेकिन कंपनी के लिए क्या है, वो कॉस्ट है, क्योंकि उसको तो फ्री में थोड़ी ना मिलेगा। तो ये सारी के सारी चीजें यहाँ पे देखी जाती है। तो यहाँ पे दो तरीके के खर्चे मैंने बताए, एक कौन सा खर्चा बताया मैंने, डायरेक्ट एक्सपेंस, और एक कौन सा खर्चा बताया, इनडायरेक्ट। डायरेक्ट खर्चे कौन से खर्चे होंगे जिसको आप देखते ही बता दो कि भैया ये खर्चा इतने का होगा। इनडायरेक्ट खर्चा कौन सा होगा जिसको देख के आपको लग तो रहा है लेकिन आप कैलकुलेट नहीं कर पाओगे। तो दो तरीके के खर्चे हो गए हमारे, देखा जाए तो डायरेक्ट और एक हो गया हमारा इनडायरेक्ट। अब डायरेक्ट की भी बात करें तो डायरेक्ट में भी बहुत सारे खर्चे हो सकते हैं। डायरेक्ट में एक तो रॉ मटेरियल हो सकता है। अब रॉ मटेरियल में क्या था आपका, बर्गर, मतलब बंद था, और आपका आलू की टिक्की हो गई, या फिर आपका उसमें केचप हो गया, ये सब क्या हो गया, रॉ मटेरियल। डायरेक्ट में आप ज्यादा से ज्यादा बोलोगे सैलरी भी अगर आप निकाल लो, कई बार बहुत सारी चीजें ऐसे होता है कि आपको, जैसे मैं बोलूं कि भैया एक कैलकुलेटर बनाने का कितना लेगा, तो लेबर बोलता है कि भाई पीस रेट पे लूंगा, दो रुपए में एक कैलकुलेटर में फिक्स करके मतलब असेंबल करके दे दूंगा, तो आप लेबर भी पता कर सकते हो कई बार। तो डायरेक्ट रॉ मटेरियल होता है, मैं इसको सही से लिख दूं थोड़ा, नहीं तो अभी शॉर्ट फॉर्म यूज करूंगा तो आप कंफ्यूज हो जाओगे। डायरेक्ट क्या होता है हमारा, और ए-, आ, एक डायरेक्ट क्या हो सकता है? लेबर हो सकता है। और क्या हो सकता है? लेबर हो सकता है, ठीक है ना। तो सबसे पहले रॉ मटेरियल क्या होता है? कच्चा माल। लेबर कौन है? जो मजदूर कर रहे हैं। तो यहाँ पे आप सैलरी और वेजेस नहीं बोलेंगे, उसको एक स्टैंडर्ड नाम देंगे कॉस्टिंग के अंदर, लेबर, ठीक है ना। इसके बाद कुछ खर्चे ऐसे भी होते हैं जो कि आपको पता चल जाता है कि वो डायरेक्ट है, कुछ खर्चे लेकिन वो लेबर भी नहीं है और मटेरियल भी नहीं है। तो इसके अलावा जितने भी खर्चे होते हैं उस खर्चे को हम नाम देते हैं ओवरहेड। तो सर ओवरहेड का मतलब क्या होता है? सर ओवरहेड का मतलब होता है सर खर्चा। सर एक एग्जांपल दो, ओवरहेड खर्चा कौन सा है? ओवरहेड का खर्चा हमारा कौन सा हो सकता है? जैसे कि मान लो आपको एक यूनिट का, मेरे को पता है कि एक बर्गर को बनाने में पाँच मिनट का टाइम लगता है और पाँच मिनट में मेरी एक बिजली का यूनिट खत्म हो रहा है और एक यूनिट मेरा मेरा दस रुपए का है, तो मैं ये बता सकता हूँ एक बर्गर को बनाने में मेरा दस रुपए का बिजली जा रहा है। तो बिजली ना तो लेबर है ना तो रॉ मटेरियल है, तो वो किसमें चला जाएगा? हमारा ओवरहेड में चले जाएगा। ऐसे खर्चे जो कि लेबर और ओवरहेड को छोड़ दो तो और बाकी आपको पता है कि ये इतना खर्चा हो सकता है, वो किसके अंदर कवर कर लोगे आप? ओवरहेड के अंदर कर लोगे। तो ओवरहेड बेसिकली खर्चा है। क्या मकान का किराया किसमें जाएगा? ओवरहेड में जाएगा। मैं भी सिंपल बता रहा हूँ, वेजेस दिया लेबर में, सैलरी दिया लेबर में, इसके बाद अगर मैं बोलूं बिजली का बिल ओवरहेड के अंदर, ठीक है। अगर मैं बोलूं रॉ मटेरियल तो प्योरली रॉ मटेरियल होगा। डायरेक्ट के अंदर ये तीन बातें होती हैं, इनडायरेक्ट में भी ये तीन बातें होती है सर, इनडायरेक्ट में भी ये तीन बातें होती है सर। कैसे हो सकती है इनडायरेक्ट में तीन बातें? सर इसके अंदर भी रॉ मटेरियल होता है। जैसे इनडायरेक्ट एक्सपेंस की बात करें, इस कैलकुलेटर के ऊपर मैंने पॉलिथीन लगा रखा है, वो खर्चा तो जोड़ते ही निकाला फेंक दिया भाई, है तो रॉ मटेरियल वो, तो वो भी रॉ मटेरियल। अब इसको जो पैकिंग कर रहा होगा लेबर, पॉलिथीन को डाल रहा होगा, उसकी भी सैलरी भले ही कम होगा, सैलरी तो होगा, वो क्या हो जाएगा हमारा लेबर हो जाएगा। इसके बाद ओवरहेड क्या हो सकता है? लाने आने का किराया हो गया, मान लो पैकिंग करके हम भेज रहे हैं, गत्ते को ला रहे हैं किराया, तो वो क्या हो गया हमारा ओवरहेड। तो डायरेक्ट इनडायरेक्ट कोई भी हो उसके अंदर तीन कंपोनेंट्स मिलेंगे, लेबर, रॉ मटेरियल और ओवरहेड। रॉ मटेरियल मतलब जो गुड्स लग रहा है, और ओवरहेड का मतलब जो खर्चे हैं, और लेबर का मतलब वेजेस। तीन पार्ट में खर्चे को बांटा जाता है। तो दो तरीके देख लिए, एक डायरेक्ट और एक, और ये सारी की सारी बातें पता है कहां हो रही है? ये हो रही है फैक्ट्री के अंदर, फैक्ट्री के अंदर। अगर जैसे ही फैक्ट्री से आप बाहर निकलोगे, इसका मतलब आपका गुड्स क्या हो रहा, सेल्स होने के लिए तैयार है, क्योंकि फैक्ट्री से बाहर तो सामान बिकने के लिए निकलेगा। तो वहां पे जैसे ही जाओगे तो वहां पे सेलिंग एक्सपेंस आ जाता है, सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन।
Selling and distribution expense. वहां पे क्या आ जाता है? Selling and distribution expense. अगर हम सेलिंग और डिस्ट्रीब्यूशन एक्सपेंस की बात करें तो ये भी तीन हो सकता है। सर कैसे selling and distribution? Selling and distribution मतलब तीन कैटेगरी का, मैं फिर से एक्सप्लेन करूंगा। जहां से सामान बिकेगा कैसे हो सकता है। अब पैकिंग करेगा तो सेलिंग का पार्ट स्टार्ट हो गया, पैकिंग जो पॉलिथीन में दे रहा है तो वो क्या हो गया? Raw material. जो डिलीवरी बॉय आपके घर तक लेके जा रहा है वो सामान, वो क्या हो गया? लेबर। ठीक है, इसके बाद और क्या हो सकता है वहां पे? वहां पे ओवरहेड भी हो सकता है। मान लेते हैं उसको और भी कुछ इलेक्ट्रिसिटी भी उसमें लग रहा है पैकिंग के अंदर, उस बॉक्स भी लग रहा है हमारा, कुछ ना कुछ चीजें तो लग रहा है, बॉक्स में भी तो पैक कंटेनर में डालेंगे तो वो क्या हो गया हमारा? ओवरहेड। तो हम अगर खर्चे को तीन पार्ट में देखें, खर्चे को सोचें तो एक डायरेक्ट है और एक इनडायरेक्ट है और एक क्या है? Selling and distribution. Sir direct में कितने पार्ट हैं? सर तीन पार्ट हैं, बताइए कौन कौन सा? सर एक लेबर और मटेरियल, एक लेबर, एक ओवरहेड है। इसमें भी कितने पार्ट हैं आपके? तीन पार्ट, लेबर, ओवरहेड और सॉरी लेबर, ओवरहेड, मटेरियल, और इसमें भी तीन part, labour, overhead and material. तो पहले तो आप खर्चे को कैटेगराइज करिए, यानी अब यहाँ पे खर्चे का नाम बदल गया। अगर बोलोगे सर रेंट तो एक्सपेंस है, नहीं भाई एक्सपेंस नहीं है, ओवरहेड बोलना है यहाँ पे आपको। हम पहले क्या बोलते थे? रेंट भाई खर्चा है पी एंड एल में डाल दे, वेजेस भाई खर्चा है पी एंड एल में डाल दे, ऐसे बोलते थे। अब ऐसा नहीं बोलेंगे, रेंट भाई खर्चा है लेकिन इसको कहाँ कंसीडर करेंगे हम? ओवरहेड में। यहाँ ओवरहेड, ओवरहेड का मतलब होता है ऊपर से होने वाला सारा खर्चा, दैट इज ओवरहेड. समझे बात आपको? तो आपकी किताब में भी ना ये ऐसे कैटेगराइज कर रखा है, जैसे कि यहाँ देख लेते हैं क्या क्या एलिमेंट है हमारे, ठीक है ना, देख लेते हैं क्या क्या एलिमेंट है आपकी किताब। अभी किताब का तो मैंने देखा मार्केट में आ गई है, लेकिन मुझे मौका ही नहीं मिल पा रहा मैं जाके देखूं, संडे ही जाके देखूं और आपको बता दूंगा। तो यहाँ पे देखो, सबसे पहले अगर हम देखें तो मटीरियल, मटीरियल कितने तरीके के हो गए? डायरेक्ट भी हो सकता है और इनडायरेक्ट भी हो सकता है। दो तरीके के हमारे क्या हो गए? मटीरियल। अगर हम बात करें इनडायरेक्ट तो फैक्ट्री का भी हो सकता है, ऑफिस का भी हो सकता है और सेलिंग डिस्ट्रीब्यूशन का भी हो सकता है, ठीक है ना। यानी हमारे पास दो चीजें, मटीरियल, लेबर और एक्सपेंस। एक्सपेंस को क्या नाम बोलोगे? ओवरहेड। तीन खर्चे हैं ना, मटीरियल, लेबर। अब मटीरियल कितने टाइप के हो सकते हैं? तीन टाइप के हो सकते हैं। कौन कौन से? एक डायरेक्ट मटीरियल हो सकता है, एक इनडायरेक्ट मटीरियल हो सकता है और दूसरा कौन सा हो सकता है? Selling and distribution. अगर हम डायरेक्ट मटेरियल की बात करें तो डायरेक्ट तो एक ही हो गया, इनडायरेक्ट को दो पार्ट में बांट दिया गया, फैक्ट्री में भी हो सकता है, ऑफिस में भी हो सकता है और कहां हो सकता है? Selling and distribution. लेबर कहां हो सकता है? डायरेक्ट, जो कि कहां होगा? फैक्ट्री के अंदर। इनडायरेक्ट ये भी फैक्ट्री के अंदर हो सकता है और फैक्ट्री से थोड़ा ऐसा भी हो सकता है गोडाउन का खर्चा मान के चलो, लेकिन इनडायरेक्ट भी कहां कहां हो सकता है? फैक्ट्री में भी, ऑफिस में भी और सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन। एक्सपेंस की बात करें डायरेक्ट हो सकता है और इनडायरेक्ट, और जो इनडायरेक्ट होगा again factory, office and selling and distribution. तो अभी आपको इतना नहीं देखना फैक्ट्री में है, ऑफिस में है। अब ऑफिस और फैक्ट्री का सिनेरियो भी एक बार मैं समझा देता हूं।
सबसे पहले आपके सामने ये है, ये यहाँ पे आपका माल तैयार होता है, यहाँ मशीनें वगैरह है, माल तैयार होता है, दैट इज आपका फैक्ट्री। अब फैक्ट्री से कहीं दूर आप एक अपना ऑफिस बनाते हो, एक अपना क्या बनाते हो सर आप? ऑफिस। और इस ऑफिस में क्या करते हो आप? सामान को बेचना खरीदना जो भी है। तो फैक्ट्री से थोड़ा सा दूर क्या हो जाएगा हमारा साहब, थोड़ा सा दूर ऑफिस हो जाएगा। इसके बाद यहाँ से आपका सेल्समैन आ जाता है, सेल्समैन आ जाएगा जो आपके सामान को क्या करेगा सर, सोल्ड करेगा, जो आपके सामान को सोल्ड करेगा। तो यहाँ पे जितने भी खर्चे होंगे वो फैक्ट्री के हैं, यहाँ पे जितने भी खर्चे होंगे वो ऑफिस के हैं, और जो सेल्समैन जितना खर्चा करेगा वो कौन सा होगा, सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन। मैंने बोला भैया यहाँ का रेंट जा रहा है तो कौन सा होगा, फैक्ट्री। कौन सा होगा? मैंने बोला यहाँ का रेंट जा रहा है तो कौन सा होगा, ऑफिस। और ऑफिस में होने वाले खर्चे को एक और नाम जाना जाता है, दैट इज एडमिन एक्सपेंस, मिनिस्ट्रेशन। जो भी ऑफिस में खर्चे होंगे उसको स्टैंडर्ड नाम से क्या जाना जाएगा, एडमिनिस्ट्रेशन एक्सपेंस। फैक्ट्री वाले को तो हम फैक्ट्री बोलेंगे और हम बोलेंगे, आ, सेल्स वाले को सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन। तो तीनों का नाम देखो, सबसे पहले ना हमारे दिमाग में अगर नाम फिट हो गया ना तो कॉस्टिंग बड़े आसानी से चलने लग जाता है आगे। तो पहला फैक्ट्री में खर्चा वाला हो गया, एक हो गया ऑफिस में, ऑफिस वाले खर्चे को क्या बोलेंगे, एडमिनिस्ट्रेटिव एक्सपेंस। और जो हमारा सेलिंग में खर्चा होगा, सेल्स करने में, उसे क्या बोलेंगे, सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन एक्सपेंस। बच्चे कह रहे हैं सर ब्लर, आ, एक बार सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन एक्सपेंस, क्या labour overhead raw material example दे दो। ठीक है, बच्चे कह रहे हैं सर एक बार सेलिंग ओवरहेड का दे दे। देखो सेलिंग ओवरहेड में अब मैं बर्गर का एग्जांपल ले रहा हूं तो बर्गर ही है। इस बर्गर को पैक किया जाएगा एक बैग के अंदर, तो ये जो बैग है वो एक रॉ मटेरियल है, है तो सेलिंग डिस्ट्रीब्यूशन में, लेकिन है क्या, रॉ मटेरियल। अब जो इसको लेके जाएगा मेरे घर पे आएगा, जो डिलीवरी बॉय होगा वो उसको क्या देना होगा, लेबर देना होगा। ठीक है, अब यहाँ पे मेन कंटेनर है, इसके ऊपर जो टेप वगैरह लग रहा है ये मटेरियल ही है एक तरीके से, टेप वगैरह, लेकिन ये बहुत ऐसा मटेरियल नहीं है जो कि इसका पार्ट हो, तो इसको हम ओवरहेड के अंदर काउंट कर सकते हैं। या फिर जो उसको पैकिंग के अंदर इलेक्ट्रिसिटी यूज हुआ है, या फिर उसको पैकिंग के करने के लिए हमें कुछ और, अ, पॉलिथीन वगैरह छोटे-मोटे मैंने यूज कर लिए हैं, या फिर मैंने क्या करा इस पैकिंग के अंदर एक अपना टेम्पलेट, पैम्पलेट्स डाल दिया। पैम्पलेट जानते हो ना, उसके अंदर डाल देते हैं कि भाई, अ, ये, ये भी हमारी कंपनी के अंदर है, ये भी चीजें यूज कर सकते हो। समझते हो पैम्पलेट्स क्या होता है, ब्रोशर जिसके अंदर मेन्यू डाल दिया अपनी कंपनी बिजनेस का, तो भैया मेन्यू थोड़ी ना है, तो ये क्या हो जाएगा हमारा एक ओवरहेड हो जाएगा। तो कौन सा पार्ट होगा, सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन का पार्ट होगा। यहाँ तक समझ में आई बात आपको?
डायरेक्ट ओवरहेड का भी एग्जांपल दे दो। डायरेक्ट ओवरहेड, डायरेक्ट ओवरहेड सबसे पहले तो ये डिसाइड करो होगा कहाँ। डायरेक्ट ओवरहेड होगा फैक्ट्री। फैक्ट्री के अंदर मटेरियल और लेबर को छोड़ के जितने खर्चे, रेंट भी डायरेक्ट में ही आएगा, जितने भी फैक्ट्री के अंदर होंगे वो सारे के सारे लगभग लगभग आपके डायरेक्ट माने जाते हैं। या फिर मैं बोल सकता हूं कि जो आपको दिख रहा है उसको क्या बोला जाएगा, डायरेक्ट बोला जाएगा। जो अपरेंटली आपको दिख रहा है कि ये खर्चा इतना होगा वो किस क्या बोला जाएगा, डायरेक्ट। और जनरली आप उसी कॉस्ट को देख पाते हो जो कि आप अंदाजा लगाते हो, इसलिए उसको क्या बोला जाएगा, हमारा डायरेक्ट एक्सपेंस। हम आगे धीरे धीरे और भी पढ़ेंगे और सारी चीजों को करते जाएंगे। मार्केटिंग एक्सपेंस इंक्लूड किसमें होगा, मार्केटिंग सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन में होगा, क्योंकि सेल्स करने के लिए कर रहे हो, ठीक है। मार्केटिंग में सारी लिस्ट दे दूंगा, सारा लिख दूंगा यहाँ पे, आपको कोई दिक्कत नहीं रहेगी, सारे खर्चे आएंगे। अभी तो सिर्फ समझना है। तो क्या क्या समझ लिया सर अभी तक आपने? सर अभी तक हमने सीखा कुछ इंपॉर्टेंट नाम। एक सीखा हमने रॉ मटेरियल, और क्या सीखा सर, एक नया नाम सीखा लेबर, और क्या सीखा, एक सीखा हमने सेलिंग, सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन, और क्या सीखा सर, एक एडमिन एक्सपेंस सीखा, ठीक है। ये कुछ हमने वर्ड सीखे यहाँ पे, ठीक है। और क्या सीखा सर, और हमने पता किया सर डायरेक्ट एक्सपेंस होते हैं, और कौन से खर्चे होते हैं, इनडायरेक्ट एक्सपेंस, और कौन से खर्चे होते हैं, एक होती है हमारा सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन के खर्चे, तो ये तो हमें जैसे पता ही है कि क्या होता है, ठीक है। यहां तक क्लियर है बात। अब मैंने स्टार्टिंग में बात करा था कि हम कॉस्ट शीट बनाएंगे, ठीक है। कॉस्ट शीट बनाने का मैं अभी पूरा फॉर्मेट नहीं बताऊंगा, एक रफली आइडिया दूंगा कि कैसे बनेगा, ठीक है ना। रफली आइडिया दूंगा मैं कैसे बनेगा इस साइड में ही, क्योंकि मैं फाइनल तो मैं आ, जब आपको पूरा बेसिक चीजें समझ में आ जाएगी ना अच्छे से, और आप बोलोगे सर ये सब तो एकदम से क्लियर हो गया, तो मैं जाऊंगा। कॉस्ट शीट के अंदर तो ना हम हेडिंग्स में बांटेंगे। सबसे पहले रखेंगे हम एक heading that is prime cost. Prime cost कैसे होगा? प्राइम कॉस्ट जितने भी डायरेक्ट एक्सपेंस होंगे वो आएंगे, यानी डायरेक्ट एक्सपेंस सारे के सारे ले लिए, वो कहां जाएगा हमारा प्राइम कॉस्ट। अभी मैं फाइनल फॉर्मेट नहीं बता रहा हूं, मैं अभी फिलहाल आपको समझा रहा हूं कि कैसे हमारा सीक्वेंस चलेगा इसमें, ठीक है। अब डायरेक्ट एक्सपेंस में क्या हो सकता है सर? रॉ मटेरियल भी हो सकता है सर, लेबर भी हो सकता है, और सर यानी ओवरहेड भी हो सकता है। मैंने बताया डायरेक्ट में तीनों बातें हो सकती है। इसके बाद जैसे ही प्राइम कॉस्ट आपका निकलता है, इसके बाद हम लिखते हैं फैक्ट्री कॉस्ट या फिर फैक्ट्री ओवरहेड या फिर फैक्ट्री ओवरहेड। फैक्ट्री ओवरहेड क्या होता है, एक मिनट सर।
तो सर वो फैक्ट्री ओवरहेड मैं बात कर रहा था, फैक्ट्री ओवरहेड। फैक्ट्री ओवरहेड मतलब होता है कि वो खर्चे जो कि डायरेक्ट नहीं है, इनडायरेक्ट है, लेकिन वो फैक्ट्री के अंदर कई बार हो जाते हैं, तो फैक्ट्री ओवरहेड आएगा। फैक्ट्री ओवरहेड के बाद हम यहाँ खर्चे लिखेंगे, जैसे कि हम लिखेंगे सपोज डेप्रीशिएशन लिखेंगे मशीनरी का, सपोज हम इनडायरेक्ट लेबर कुछ कुछ लिखेंगे। उसके बाद पहली हेडिंग तो हमारी ये जनरेट हो गई, और दूसरी हेडिंग जो जनरेट होगी उसको बोलेंगे हम ग्रॉस फैक्ट्री कॉस्ट। इसमें थोड़ा बहुत चेंजेस भी आए, लेकिन पहले अभी मैं आपको थोड़ा थोड़ा समझाऊं, ये आएगा। इसके बाद फिर हम क्या करते हैं, हम स्टॉक को एडजस्टमेंट मारते हैं, दैट इज डब्ल्यू आई पी। एक स्टॉक होता है डब्ल्यू आई पी करने के बाद। इसके बाद अगली हेडिंग जनरेट होगा हमारा, दैट इज हमारा नेट फैक्ट्री कॉस्ट। सर कुछ समझ में नहीं आ रहा क्या चल रहा है। देखो सबसे पहले हम सारे खर्चों को कैटेगराइज करना है हमें, जैसे कि कैश फ्लो में था ना operating activity, financing activity, investing, तो ऐसा थोड़ी था कि ऑपरेटिंग वाले खर्चे कहीं और दिखा दें, तो हम ऐसे कैटेगराइज करेंगे। सबसे ऊपर क्या लिखेंगे हम, सबसे ऊपर लिखेंगे हम प्राइम कॉस्ट। हेलो, देखेंगे, चिंता नहीं करते, ठीक है। तो हमारा क्या आ गया, फैक्ट्री ओवरहेड। और भी देखते हैं सर इसमें कितने कैटेगरी है, जब तक ये आपको सारे हेडिंग याद नहीं हो जाएंगे तब तक मैं आगे नहीं बढ़ूंगा इसमें। फैक्ट्री ओवरहेड को करते ही हमारे पास आ जाता है कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन, हमारे पास आ जाता है सर कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन।
Sir cost of production आने के बाद कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन से बीच में क्या होता है, यहाँ पे हम लेते हैं एडमिन एक्सपेंस। एडमिन एक्सपेंस, अब एडमिन एक्सपेंस आपको पता चल रहा होगा कौन सा एक्सपेंस होगा एडमिन एक्सपेंस। सर ये सारे के सारे हमारे ऑफिस वाले खर्चे होंगे। इसके बाद यहाँ से हम प्लस माइनस कर देते हैं फिनिश गुड्स, ये आ जाता है हमारा cost of goods sold, cost of goods sold. फिर हम क्या करते हैं, हम लास्ट में सेल्स को माइनस कर देते हैं और यहाँ पे क्या आ जाता है हमारा प्रॉफिट। ये मैं रफली आइडिया दे रहा हूं, अभी प्रॉपर फॉर्मेट नहीं बता रहा, इस बात को ध्यान रखिएगा। तो ये इस फॉर्मेट में हम सारे खर्चे को लेते हैं, लेकिन खर्चे को भी ऐसे नहीं करेंगे कि खर्चे को जहाँ मर्जी जैसे मर्जी टोटल कर लिया। खर्चे को भी डिफाइन करेंगे कैटेगरी वाइज और लास्ट में हम सेल्स को माइनस करके अपना प्रॉफिट निकाल पाएँगे। ठीक है, लास्ट में हम माइनस करके निकाल पाएँगे। अब इसके अंदर देखो, अब बात हम कर रहे थे किसकी, अब कॉस्टिंग जब करेंगे तो यहाँ पे क्या आएगा साहब, यहाँ पे क्या आएगा, यहाँ पे तो सारा का सारा हमारा क्या आएगा, खर्चा आएगा ना सर। यहाँ पे क्या आएगा, सारा का सारा खर्चा। अब मैं आपसे पूछूँ, बताओ इंटरेस्ट एक्सपेंस है या इनकम है, आपसे मैं पूछता हूँ बताओ इंटरेस्ट एक्सपेंस है या इनकम है, जल्दी जल्दी बताइए सर। इंटरेस्ट एक्सपेंस है इनकम है? डब्ल्यू आई पी अभी सब लिखवाएँगे, मैंने एक रफली बताया, इंटरेस्ट एक्सपेंस है या फिर इनकम है। बच्चों का जवाब आया सर एक्सपेंस है। ऐसे ही मैं बता, एक बच्चे का आया एक्सपेंस है, बाकी भी बताएँ इंटरेस्ट मैं पूछता जाऊँगा तभी आपको पता चलेगा। कुछ इनकम कह रहे हैं, कुछ एक्सपेंस कह रहे हैं। अब बताइए इंटरेस्ट आपने एक्सपेंस माना और मैं अगर आपको सिंपली कहूँ बताओ एक्सपेंस कहाँ जाएगा, तो आप कहीं ना कहीं दिमाग लगाओगे कि यहाँ पे फिट हो जाना चाहिए, लगाओगे क्योंकि यहाँ सारे खर्चे आएँगे। मैं लेकिन बोलूँगा कि कॉस्ट अकाउंट में एक्सपेंस को जो है, एक्सपेंस वाला खर्चा, इंटरेस्ट वाला खर्चा कॉस्ट अकाउंटिंग के अंदर कंसीडर ही नहीं किया जाता। क्यों सर? क्योंकि वो फाइनेंस का खर्चा होता है। तो कुछ ऐसे खर्चे हैं जो कि सारे खर्चे यहाँ आएँगे, लेकिन कुछ ऐसे खर्चे हैं जो यहाँ नहीं आएँगे। पहले तो मैं आपको वो क्लियर करूँ, यानी यहाँ पे सारे के सारे खर्चे लिखे जाएँगे, लेकिन सम एक्सपेंसेस ऐसे हैं जो कि यहाँ पे नहीं आएगा। ये बात समझ में आ रही है आपको? सारे खर्चे यहाँ लिखे जाएँगे, लेकिन कुछ एक्सपेंस है जो यहाँ पे नहीं आएगा। इतनी छोटी सी बात समझ में आ रही है आपको? तो सर ऐसे कौन से खर्चे हैं जो यहाँ पे नहीं आएगा, वो भी हम डिस्कस करेंगे। ठीक है, अब आ जाते हैं सर, आ जाते हैं कॉस्ट शीट। अब देखिए मैं आपके सामने फॉर्मेट बनाता जाऊँगा। अब मैं फॉर्मेट प्रॉपर तरीके से बना दूँगा।
ये लिखिए यहाँ अमाउंट, यहाँ लिखेंगे cost sheet, यहाँ लिखेंगे पर्टिकुलर। सबसे पहले हमारा होगा रॉ मटेरियल परचेज, इसमें प्लस हो जाएगा opening stock raw material, minus हो जाएगा क्लोजिंग स्टॉक रॉ मटेरियल। देखिए ओ एस ओपनिंग स्टॉक है और सी एस क्लोजिंग स्टॉक है। अभी फिलहाल अभी स्टार्टिंग है तो मैं पूरा ही लिख दूं, नहीं तो फिर आप कोई बच्चा कंफ्यूज ना हो जाए। प्लस हो जाएगा ओपनिंग स्टॉक, और रॉ मटेरियल को ना मैं आर एम लिख रहा हूं, ठीक है ना, रॉ मटेरियल को आर एम लिख रहा हूं, माइनस हो जाएगा क्लोजिंग स्टॉक। ये अमाउंट यहाँ आ जाएगा, ये अमाउंट यहाँ लिखेंगे और ये इसमें से माइनस करके डायरेक्ट यहाँ लिख देंगे। इसके बाद आ जाएगा हमारा प्लस डायरेक्ट वेजेस, या फिर जो भी डायरेक्ट हमारे खर्चे होंगे सारे यहाँ आ जाएंगे। क्वेश्चन बताएगा। इतना काम करने के बाद जो हमें रिजल्ट निकल के आएगा दैट इज आएगा हमारा प्राइम कॉस्ट। प्राइम कॉस्ट इसको अलग कलर से कर देते हैं, प्राइम कॉस्ट ये जो निकल के आएगा that is prime cost. Sir prime cost निकल के आ गया, बिल्कुल। अब यहाँ पे सर एक स्टॉक की बात कर लेते हैं। स्टॉक, स्टॉक को तीन कैटेगरी में बांटा जाएगा। हालांकि पहले भी आपने कभी ना कभी सुना होगा, स्टॉक को तीन कैटेगरी में बांटा जाता है। एक स्टॉक होता है दैट इज रॉ मटेरियल का, थोड़ा थिकनेस बढ़ा देते हैं। एक स्टॉक होता है हमारा that is work in progress का, और एक स्टॉक होता है फिनिश गुड्स का। गुड्स का एक स्टॉक होता है रॉ मटेरियल, एक होता है वर्क इन प्रोग्रेस और एक स्टॉक होता है finish goods. Sir raw material क्या होता है? कच्चा माल।
Work in progress वो स्टॉक होता है जो कि ना तो आप बोल सकते हो कच्चा माल और ना ही बोल सकते हो फिनिश गुड्स, यानी कुछ काम होने के बाद तैयार हो जाए। मैं बड़ा सिंपल सा एग्जांपल लेता हूं, जैसे मान लो आपके घर में रोटी जरूर बनाते हैं, रोटी बनाने के लिए आपके पास आटा है, तो आटा क्या है, ये कच्चा माल है। जैसे ही आटा को आपने गीला किया, आटा को आपने गीला किया तो अब उसको आपको और भी एक काम करना पड़ेगा। क्या करना पड़ेगा उसको? उसको आपको पकाना पड़ेगा, है ना। तो जब आप इसको पकाओगे, यानी ये आपका ऐसा भी नहीं बोल सकते कि बिल्कुल कच्चा माल है, मतलब कच्चा तो है लेकिन ये नहीं बोल सकते कि रॉ है एकदम, मतलब इसमें अभी कोई चीज बदलाव नहीं किया। जब कभी भी आप जैसे सामान दुकान से लाते हो उस प्रोडक्ट के अंदर थोड़ी भी चेंजेस कर दो तो अभी वो पूरा फाइनल होने में टाइम लगेगा, तो इसको हम बोलेंगे W I P, work in progress. और जैसे ही आपकी रोटियां बन के तैयार हो जाएगी, ये क्या हो जाएगा हमारा फिनिश गुड्स। तो स्टॉक को तीन कैटेगरी में बांटा जाता है, raw material, work in progress और फिनिश गुड्स। तो यहाँ पे देखा जाए तो बड़ी सिंपल सी बात है, अगर मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूं तो आपको थोड़ा समझ में आया होगा कि यहाँ पे जो मैंने लिखा है इसलिए बता रहा हूं क्योंकि यहाँ पे कौन से वाला स्टॉक लेंगे, रॉ मटेरियल वाला। कौन सा लेंगे, रॉ मटेरियल। रॉ मटेरियल का एक अपना अलग सिनेरियो है, ठीक है। आ जाइए, इसके बाद क्या होगा सर, फैक्ट्री ओवरहेड। ध्यान दीजिएगा, इसके बाद क्या होगा sir, factory overhead. Sir factory overhead में क्या क्या आएगा? फैक्ट्री ओवरहेड में आएगा डेप्रीशिएशन, और क्या आएगा, डेप्रीशिएशन के बाद आएगा आपका गोडाउन रेंट, और क्या आएगा, एक्सपेरिमेंटल एक्सपेंस, और क्या आएगा सर, और आएगा हमारा फैक्ट्री ओवरहेड में, वैसे तो बहुत सारे खर्चे हैं लेकिन मैं कुछ एक मेन मेन मोटे मोटे खर्चे लिख देता हूँ। गोडाउन रेंट हो गया, इलेक्ट्रिसिटी बिल या फिर इनडायरेक्ट वेजेस, या इसको हम बोलेंगे अनप्रोडक्टिव वेजेस, अनप्रोडक्टिव वेजेस नीचे लिख देते हैं, प्रोडक्टिव। जैसे इन सभी को हम लिखेंगे, यहाँ देखिए, यहाँ मैं सबको एक एक करके लिखता जाऊँ और जैसे इसका टोटल आएगा, इसका टोटल और इसका टोटल, तो हमारे पास एक हेडिंग अगेन जनरेट हो जाएगा, that is gross factory cost.
Gross, gross factory cost. ऊपर चलते जाते हैं। जैसे ही ग्रॉस फैक्ट्री कॉस्ट हमने लिखा, ग्रॉस फैक्ट्री कॉस्ट लिखा, यहाँ पे प्लस करेंगे हम opening that is W I P. इसको मैं आज के बाद शॉर्ट फॉर्म में बोलूंगा W I P, work in progress को, और माइनस कर देंगे that is closing W I P. इसको माइनस प्लस यहीं कर लेंगे हम। जैसे इसको माइनस प्लस करेंगे एक और हेडिंग जनरेट होगा, दैट इज होगा cost of production. Sir cost of production क्या होता है? माल बनाने का खर्चा, बनाने का खर्चा। अब जितना माल बन जाता है वो बिकता नहीं है, उसमें से कुछ पार्ट बिकता भी है और कुछ नहीं भी बिकता, तो कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन। इसके बाद फिर हम यहाँ पे लिखना चालू करेंगे सर एडमिन एक्सपेंस। और एडमिन एक्सपेंस किसको बोलते हैं बताओ? ऑफिस के खर्चे। यहाँ पे भी रेंट आ जाएगा, यहाँ पे क्या आ जाएगा सर? रेंट आ जाएगा। यहाँ पे भी क्या आ सकता है? ऑफिस वाले डेप्रिसिएशन। और यहाँ पे क्या आ सकता है सर? Legal charge. यहाँ क्या आ सकता है सर? अकाउंटेंट की सैलरी। मैं ऊपर ऊपर करता जाता हूँ, एक बार दिखा दूंगा। अकाउंटेंट सैलरी, इन सभी खर्चे को यहाँ लिख लेंगे। आज तो पूरा टाइम फॉर्मेट में ही जाएगा। इन सभी खर्चे को लिखेंगे तो हमारे पास जो यहाँ पे रिजल्ट आएगा वो आएगा, एक मिनट मैंने यहाँ पे थोड़ा गड़बड़ कर दिया, इस हेडिंग को ना कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन की बजाय हमें लिखना पड़ेगा net factory cost, net factory cost, ठीक है। यहाँ पे जो आएगा वो आएगा हमारा कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन। अब आएगा कॉस्ट ऑफ, क्योंकि ये बहुत लेंदी हो जाएगा, मैं एक काम करूंगा, ये वाला पार्ट इतना रख रहा हूं, इसका रिमेनिंग पार्ट मैं इस साइड कर रहा हूं, ठीक है। इसका रिमेनिंग पार्ट इस साइड कर रहा हूं क्योंकि आपको मुझे समझाना भी है। ये टू बी कंटिन्यू चल रहा है। ये क्या हमें भी इतना बड़ा करना पड़ेगा एग्जाम में? नहीं जी नहीं, आपको तो कुछ एक पॉइंट्स देंगे वही लिखने हैं, सारे पॉइंट्स भी नहीं होंगे।
कंटिन्यू, कंटिन्यू लिख लेते हैं। क्या लिखा हमने, कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन, ये हेडिंग आ गई, कहां से आया, पीछे से ले लिया। इसके बाद हमें इसमें क्या करना होता है, प्लस करना होता है opening F G, F G मतलब फिनिश गुड्स। मैं फिनिश गुड्स को क्या नाम दे रहा हूं यहाँ पे, एफ जी, थोड़ा शॉर्ट फॉर्म में। माइनस करेंगे क्लोजिंग, क्लोजिंग क्या, एफ जी, तो यहाँ एक प्लस हो जाएगा और माइनस जो भी पार्ट होगा वो ब्रैकेट में हो जाएगा। इनको जब टोटल करेंगे तो टोटल करने के बाद हमारा एक रिजल्ट निकल के आएगा, that is cost of good sold. इसमें थोड़ा चेंजेस है न्यू सिलेबस में, मैं अभी चेंजेस नहीं, अभी पहले रफली कराऊं जो है हमारे पास, ठीक है। इसके बाद आगे देखा जाए, यहां पे फिर से हम क्या करेंगे, फिर से हम यहां प्लस करेंगे selling and distribution expense, selling and distribution expense. और जो सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन एक्सपेंस होगा, जैसे कि आपका, आ, इनडायरेक्ट वेजेस, जैसे कि आपका, आ, सेल्समैन कमीशन, जैसे आपका डिलीवरी व्हीकल्स चार्ज, तो जो होते हैं इसके अंदर मैक्सिमम कितने खर्चे आ सकते हैं, इनका मैं लिस्ट अलग से दे दूंगा आपको, उस पर अलग से एक बार चर्चा कर लेंगे, क्योंकि मैं यहाँ तो बस पूरे खर्चे तो लिख नहीं पाऊंगा, तो लेकिन जितने मेन मेन है वो लिखूंगा मैं यहाँ। इसका कलर चेंज करना होगा क्योंकि हेडिंग का हम रख रहे हैं वाइट, इसका ये कर देते हैं, कोई और कलर करते हैं भाई, चलो। इसके बाद हमारे पास आएगा cost of sales, cost of sales. नीचे सबसे जाके लिख देंगे हम सेल्स, नीचे क्या लिख देंगे हम, सेल्स। अब जो भी डिफरेंस निकल के आएगा यहाँ पे वो होगा या तो प्रॉफिट या फिर लॉस, ये डिफरेंस आ जाएगा। और हमसे क्वेश्चन में हमेशा प्रॉफिट या लॉस ही पूछा जाएगा। तो आप देखिए, थोड़ा और छोटा कर देते हैं, मैं कोशिश करता हूं आपको दिखा पाऊं एक पेज पे। देखिए सबसे पहले क्या करा हमने, सबसे पहला हेडिंग क्या है हमारा, फर्स्ट हेडिंग की हम बात करें तो फर्स्ट हेडिंग क्या है, देखिए फर्स्ट हेडिंग क्या है सर, दैट इज ये रहा प्राइम कॉस्ट। दूसरा हेडिंग क्या है, ग्रॉस फैक्ट्री। तीसरा क्या है, नेट फैक्ट्री। चौथा क्या है? कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन। पांचवा क्या है? कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड। छठा क्या है? कॉस्ट ऑफ सेल्स। और सातवां क्या है? सेल्स। यानी अगर मैं मेन हेडिंग की बात करूं, टोटल सेल्स को चलो छोड़ भी देते हैं, तो हमारे पास जो मेन हेड है कितने हैं? छह हैं। कितने हैं मेन हेड? छह। अब इस हेडिंग को अचीव करने के लिए पहले अगर आपको प्राइम कॉस्ट जानना है तो पहले आपको रॉ मटेरियल, ओपनिंग स्टॉक जितने भी दे रखे हैं आपको raw material, opening stock minus closing, यहाँ पे सॉल्यूशन करके फिर वेजेस और एक्सपेंस ऐड करोगे, इन सभी का कैलकुलेशन करोगे तब जाके आपको क्या पता चल पाएगा? प्राइम कॉस्ट है। सारे खर्चे हैं लेकिन क्या आएगा? प्राइम कॉस्ट। जैसे पहले ग्रॉस प्रॉफिट निकाल लेते थे, ऐसे यहाँ पे आके आ गया प्राइम कॉस्ट। ऐसे ही फिर यहाँ फैक्ट्री के खर्चे लिखेंगे, सिर्फ इतने नहीं और भी हैं, जैसे डेप्रीशिएशन हो गया, गोडाउन रेंट हो गया, ये गोडाउन की थोड़ा सही से कर लेना, एक्सपेरिमेंटल एक्सपेंस हो गया, इनडायरेक्ट वेजेस हो गया, अनप्रोडक्टिव वेजेस हो गया, इन सभी को इसके अंदर ऐड करेंगे तो अब जो हमें रिजल्ट मिलेगा दैट इज मिलेगा gross factory cost. Gross factory cost में ओपनिंग डब्ल्यूआईपी और क्लोजिंग डब्ल्यूआईपी जब माइनस प्लस कर देंगे तो हमें क्या मिलेगा? Net factory cost. Net factory cost के अंदर एडमिन के खर्चे को जोड़ेंगे, rent, depreciation, legal charge, accountant की सैलरी, तो हमें जो मिलेगा वो रिजल्ट क्या मिलेगा? Cost of production. Cost of production में ओपनिंग एफजी और क्लोजिंग एफजी को ट्रीटमेंट करेंगे, जो हमें रिजल्ट मिलेगा क्या मिलेगा? Cost of good sold. इसके अंदर फिर हम सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन एक्सपेंस को प्लस करेंगे तो हमें मिल जाएगा कॉस्ट ऑफ सेल्स, और लास्ट में सेल्स के बीच का डिफरेंस क्या होगा हमारा? प्रॉफिट या लॉस। हमारे कितने हेडिंग हो गए सर? छह हेडिंग, छह हेडिंग। अब यहाँ कंफ्यूजन होगा सर डेप्रीशिएशन तो आपने यहाँ भी लिखा और डेप्रीशिएशन आपने यहाँ लिखा, फैक्ट्री वाले डेप्रीशिएशन यहाँ आएंगे, ऑफिस वाले डेप्रीशिएशन यहाँ आएंगे। इसके अंदर एक रिसर्च एंड डेवलपमेंट एक्सपेंस नया एड ऑन हुआ था, उसको हम बाद में थोड़ा सा डिस्कस कर लेंगे, पहले हम बेसिक बेसिक चीजें देख लेते हैं। मैं मिल रहा है इनकम जा रहा है, ठीक। अच्छा अभी यहां तक बताइए पहले हेडिंग कितने, पहले हेडिंग हेडिंग आपको याद होना जरूरी है, क्योंकि आ, आपको अगर सारे हेडिंग्स और वो हेडिंग के पीछे अगर मैं बोलूं प्राइम कॉस्ट जानना है सर, बताओ प्राइम कॉस्ट क्या होगा, तो आपको क्या पता होना चाहिए? रॉ मटेरियल पता होना चाहिए, ओपनिंग स्टॉक और वो भी कौन से का, रॉ मटेरियल का, क्लोजिंग स्टॉक वो भी किसका, रॉ मटेरियल का, डायरेक्ट एक्सपेंस जैसे डायरेक्ट वेजेस हो गया या फिर डायरेक्ट कोई भी खर्चा दे रहा हो वो होगा। तब इन सभी को करने के बाद क्या पता कर सकते हो आप। अब मैं बोल रहा हूं चलो यार ग्रॉस फैक्ट्री कॉस्ट निकालो। ग्रॉस फैक्ट्री कॉस्ट निकालने के लिए आप क्या कहोगे सर? सर डेप्रीशिएशन आएगा, ये सारी चीजों को जब हम करेंगे तो इन, इसके अंदर इन सारी चीजों को जोड़ेंगे तो क्या निकल के आएगा? Gross factory cost. अब बोलूंगा नेट कैसे निकालोगे, तो बोला बस सिंपल, इसमें डब्ल्यूआईपी का कमाल है, बस डब्ल्यूआईपी एड लेस करेंगे तो क्या आ जाएगा? नेट। अब मैंने बोला चलो कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन निकालो, तो कॉस्ट ऑफ इसमें एडमिन के खर्चे और जोड़ देंगे, जो कि ये सारे खर्चे एडमिन के जो जो होंगे जोड़ देंगे तो क्या आ जाएगा हमारा कॉस्ट ऑफ। मैंने बोला चलो कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड निकालो, इसमें एफजी ओपनिंग और क्लोजिंग को एडजस्टमेंट कर देंगे तो क्या आ जाएगा हमारा।
कॉस्ट ऑफ गुड सोल्ड। इसके बाद मैं इसमें सेलिंग डिस्ट्रीब्यूशन को करूँगा तो क्या हेडिंग आएगा? कॉस्ट ऑफ सेल्स। और कॉस्ट ऑफ सेल्स में से अगर नीचे सेल्स रखोगे, बीच का डिफरेंस जो भी आएगा वो क्या निकल के आएगा? प्रॉफिट या लॉस। एग्जामिनर का मोटिव यही है कि आप क्या बताएँ, प्रॉफिट एंड लॉस। मैंने पहले ही कहा कि ये भी क्या है, एक पी एंड एल, लेकिन इस पी एंड एल को थोड़ा सा बनाने का तरीका क्या होगा, अलग। यहाँ सारे के सारे ये खर्चे लिखे जाएँगे। अभी मुद्दे, अभी नोटिंग मत करना, अभी और भी मैं इसको समझाऊँगा। मुद्दे की बात है सर, आपने बीच में एक बात बोली कि कुछ खर्चे यहाँ पे जैसे इंटरेस्ट यहाँ पे नहीं आएँगे, तो ऐसे कौन-कौन से खर्चे हैं जो यहाँ पे नहीं लिए जाएँगे? तो ये सारी लिस्ट मैंने बना दिया, ऐसे ही मैं लिस्ट बना बना के दे दूँगा। जो खर्चे आपका नहीं कंसीडर किया जाएगा, जो खर्चे कंसीडर नहीं किया जाएगा, जैसे कि सिंकिंग फंड में पैसा जा रहा है, ये खर्चा नहीं है, नहीं आएगा। डिविडेंड पेड, ये भी नहीं आएगा। टैक्स, इनकम टैक्स प्रॉफिट पे, ये भी इसका पार्ट नहीं होता, क्योंकि ये सारे खर्चे कौन से खर्चे हैं सर, ये, ये मतलब कि कॉस्ट का पार्ट ही नहीं है, फाइनेंस के अंदर ज्यादा ध्यान दिया जाता है। ट्रांसफर जनरल रिजर्व में बोलेगा करने को, cost sheet में जाएगा जी नहीं आएगा। एक्सेस प्रोविजन, अगर डेप्रीसिएशन पर प्रोविजन बनाया है, ये भी नहीं आएगा। अगर आपने गुडविल रिटर्न ऑफ कर दिया या प्रिलिमिनरी एक्सपेंस रिटर्न ऑफ कर दिया, अंडरराइटर कमीशन रिटर्न ऑफ कर दिया, तो ये भी नहीं आएगा। कोई भी कैपिटल एक्सपेंडिचर हो जाए, चार्ज रेवेन्यू नहीं आएगा। जैसे कि आपने बिल्डिंग खरीद लिया तो इसके अंदर नहीं आएगा, लेकिन बिल्डिंग का डेप्रीसिएशन आएगा। कोई भी आप चैरिटेबल डोनेट कर दो, मैंने डोनेशन दे दिया, फ्री सैंपल बांट दिया, तो इसके अंदर वो कंसिडर नहीं किया जाएगा। वो किसका पार्ट माना जाएगा? फाइनेंस का पार्ट माना जाएगा सर। इसके बाद देखिए जो प्योरली एकदम फाइनेंस का पार्ट है सर, क्या क्या है? जैसे आपका क्या हो सकता है, loss on sale of investment building, अगर ऐसा कोई है, ये तो खर्चा ही है ना, लेकिन आप देखोगे कहीं इसकी जगह है ही नहीं कॉस्ट के अंदर। Expense transfer to company office, आपने क्या करा, कोई भी एक्सपेंस ट्रांसफर कर दिया कंपनी के ऑफिस में, तो ये भी नहीं आएगा। इंटरेस्ट ऑन बैंक लोन मैंने बताया था, डिबेंचर हो मोर्टगेज पे, ये भी नहीं आएगा। आपका डैमेजेस पेबल, आपने कोई ऐसा नुकसान कर दिया किसी का, तो उसके ऊपर जो खर्चा पेमेंट किया, मान लेते हैं कि कंपनी की गाड़ी जा रही थी माल लेके, एक स्कूटर वाले का उसने क्या कर दिया, एक्सीडेंट कर दिया, तो अब तो कंपनी को उसको पेमेंट देना पड़ेगा, तो वो खर्चा भैया फाइनेंस का खर्चा है, ना कि cost sheet के अंदर कंसिडर किया जाएगा। माल बनाने से उसका थोड़ी है। पेनल्टीज, आपका फाइन लग गया, कुछ गवर्नमेंट ने चालान काट दिया, आप माल लेके जा रहे थे चालान काट दिया, तो वो कॉस्ट का पार्ट नहीं होगा। लॉस ड्यू टू आपका स्क्रैपिंग मशीनरी, मशीनरी का लॉस हो गया, स्क्रैप जैसे लास्ट में बेच रहे थे साल्वेज वैल्यू पे, तो वो भी नहीं आएगा। रेम्यूनरेशन पेड टू द आपका प्रोपराइटर, यानी मालिक जो सैलरी लेगा, excess the fair reward service, जितना सर्विस दे रहा है वो खर्चा तो माना जाएगा, लेकिन उससे एक्सेस ले रहा है क्योंकि मालिक जनरली जितना मर्जी पैसा निकाल लेते हैं, तो वो भी नहीं माना जाएगा। इसके बाद और देखते हैं सर, और भी कुछ खर्चे हैं।
जैसे सर इंटरेस्ट रिसीव जो कि इनकम है हमारे कुछ जो कि नहीं लेंगे, जैसे इंटरेस्ट रिसीव होगा वो भी नहीं लिया जाएगा, profit made sale of investment वो भी नहीं लिया जाएगा, ट्रांसफर फ्री फी नहीं लिया जाएगा, ट्रांसफर फी नहीं होता हमारा, ये किसका खर्चा है, ये सारे फाइनेंस के खर्चे हैं। रेंट रिसीव ये भी हमारा इनकम नहीं माना जाएगा, इंटरेस्ट या डिविडेंड रिसीव नहीं माना जाएगा, ब्रोकरेज रिसीव नहीं माना जाएगा, डिस्काउंट कमीशन रिसीव नहीं माना जाएगा, डिस्काउंट अलाउड खर्चा माना जाएगा, वो कहाँ का पार्ट माना जाएगा, सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन, लेकिन डिस्काउंट रिसीव नहीं माना जाएगा, इस बात को आपको ध्यान रखना है। और कुछ एक खर्चे हैं, ये सारे के सारे खर्चे ना आपको एक दो एक दो कभी कभी आ जाता है, मैं पहले ही बता दूँ। लॉस या गेन हो जाए सेल ऑफ फिक्स एसेट्स तो वो कॉस्ट शीट के अंदर कभी भी, और कॉस्ट शीट छोड़ो कॉस्टिंग के अंदर ही ये नहीं माना जाता, ठीक है। Loss of business property account there या थेफ्ट हो जाए, लॉस बाय फायर हो जाए तो ये भी नहीं आएगा। इन एडिशन अब कोई भी एबनॉर्मल लॉस आइटम होता है तो नहीं आएगा। तो ओवरऑल जितने मैंने ये खर्चे बताए हैं, अगर इनमें से कोई भी खर्चा होता है तो वो यहाँ पे कंसीडर नहीं किया जाएगा। अगर क्वेश्चंस को करते करते आपको दिख जाए loss on sale of machinery, तो यहाँ पे कहाँ पे दिखाओगे, तो जवाब है कहीं नहीं दिखाया जाएगा। इसके लिए नोट लिखेंगे कि ये हमारा फाइनेंस का खर्चा है। यहाँ पे एक पॉइंट दे दिया गया आपको, for example goodwill written off, तो वो भी खर्चा होता है हमारा, लेकिन कॉस्ट शीट के अंदर कहीं पे दिखाया नहीं जाएगा। पहले बताइए यहाँ तक कुछ समझ में आया? ये पिक कहाँ मिलेगी? नोट्स के अंदर सब कुछ अपडेट हो जाएगा आपके नोट्स के अंदर, ये पूरा का पूरा आ जाएगा, ठीक है ना, पीडीएफ फॉर्मेट में आपको मिल जाएगा। हाँ अभी नहीं, नहीं इन, हाँ इनडायरेक्ट वेजेस और अनप्रोडक्टिव वेजेस बिल्कुल सही बात कह रहे हो, ये दोनों सेम ही है। अभी इसके अंदर मुझे बात भी करना है कि प्राइम कॉस्ट का ना एक और नाम होता है, ऐसे ही फैक्ट्री ओवरहेड या ग्रॉस फैक्ट्री ओवरहेड का एक और नाम है। इसके नाम और अनप्रोडक्टिव वेजेस के थ्योरी के पार्ट को भी डिस्कस करेंगे। तब तक हम पूरा बेसिक चीजें नहीं समझ लेते, हम प्रैक्टिकल पे नहीं जाएँगे। पहले तो आप बताइए कितने हेडिंग है, कितने हेडिंग है बताओ। नॉर्मली मैंने लिखा मेन हेडिंग कितने हैं, छह। हर किसी को याद है कितने हेडिंग है? छह। अभी छह हेडिंग एक बार फटाफट से आप देखो, फिर मैं आपसे पूछता हूं, बताना आप। छह हेडिंग देख लो आप, मैं सर्कल कर देता हूं, फिर अभी आपसे पूछूँगा, बिना देखे बताना। पहला प्राइम कॉस्ट, दूसरा ग्रॉस फैक्ट्री, तीसरा नेट फैक्ट्री, चौथा कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन, पांचवा कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड, छठा, यहां तक बताना, ठीक है। चलो करें स्टार्ट, बताओगे? चलो मैं आपके सामने लिख रहा हूं कॉस्ट शीट, इसके अंदर हमारे पास हेडिंग है।
इसमें हमारे पास हेडिंग है, ये हेडिंग बताने, कितने हेडिंग थे? छह। साहब पहला heading, first heading, first heading आने के लिए आपको कुछ बातें चाहिए। क्या चाहिए सर? जैसे ही आप परचेज, परचेज और ओपनिंग स्टॉक किसका? रॉ मटेरियल का, माइनस क्या करोगे? क्लोजिंग स्टॉक किसका? रॉ मटेरियल का। उसके बाद आप प्लस कर दोगे क्या? डायरेक्ट एक्सपेंस। और ये जो आपको पहली बार जो रिजल्ट मिलेगा इतना काम करने के बाद, उस हेडिंग को क्या नाम देंगे सर? उस हेडिंग को नाम देंगे हम, क्या नाम देंगे? जल्दी जल्दी बताओ, कमेंट में बता दो क्या नाम होगा सर। इसका नाम रखो आप प्राइम कॉस्ट। इसी प्राइम कॉस्ट को हम डायरेक्ट कॉस्ट भी कह देते हैं, इसी को एक और नाम से जाना जाएगा, दैट इज डायरेक्ट कॉस्ट। चलिए अब इसके अंदर कुछ बातें हमें प्लस माइनस करना है। इसके अंदर कुछ बातें क्या प्लस माइनस करना है? Factory, factory overhead. Sir factory overhead क्या होता है? डेप्रीशिएशन हो सकता है, रेंट हो सकता है एंड एक्सेट्रा। ज्यादा बातें नहीं लिख रहे समरी में। अब जैसे ही ये पार्ट, यानी इस पार्ट के अंदर जैसे ही इन पार्ट को प्लस करेंगे तो हमें एक रिजल्ट मिलेगा। उस रिजल्ट का नाम क्या होगा जल्दी बताओ। दूसरा हेडिंग आ गया, क्या नाम होगा जल्दी बताओ। दूसरा हेडिंग बताओ क्या होगा। जितने बच्चे लाइव में बता दें इसका क्या होगा। ओपनिंग स्टॉक में रॉ मटेरियल ऐड होगा, बिल्कुल हाँ ऐड होगा। बताइए यहाँ पे क्या होगा। सेकंड होगा नेट फैक्ट, ने, नेट, नेट नहीं होगा अभी तो ग्रॉस आएगा। क्या आएगा इसका नाम? Gross factory. अब अगली हेडिंग मैं बताऊंगा और इसके अंदर क्या होगा ये आप बताओगे। अगली हेडिंग मैंने बता दिया, हो गया नेट फैक्ट्री। हेडिंग तो मैंने बता दिया नेट फैक्ट्री कॉस्ट। कहानी ये है कि आपको इसके बीच में क्या-क्या आइटम आएगा वो बताइए। बताइए यहां पे क्या आइटम लिखें जो कि ये रिजल्ट आ जाए, बताइए। तो जवाब आ गया सर, आ गया। यहां पे प्लस कर दो opening W minus closing W, ये कर देंगे तो ये आ जाएगा रिजल्ट। ठीक है, कितने हेडिंग निकाल पाए? तीन हेडिंग। पहला हमारा प्राइम, दूसरा ग्रॉस, फिर चौथे हेडिंग पे तरफ चलते हैं। चौथे हेडिंग के लिए आपको क्या चाहिए सर? एडमिन, एडमिन एक्सपेंस चाहिए, ठीक है ना। एडमिन एक्सपेंस मैं बता देता हूँ एडमिन एक्सपेंस में क्या क्या आएगा। जैसे आपका रेंट आ गया, जैसे आपका डेप्रीशिएशन आ गया, और जैसे आपका एंड अदर एक्सपेंस एक्सेट्रा लिख देते हैं, ठीक है। इन सभी को करने के बाद अब देखते हैं कौन बताएगा इसका हेडिंग, देखते हैं कौन बताएगा इसका हेडिंग। बताइए फटाफट इसका हेडिंग, कौन बताएगा इसका हेडिंग? हेडिंग बताइए इसका क्या होगा। डब्ल्यू आई पी बिल्कुल अर्नब ने, लीना में कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन, सभी बच्चों का जवाब आ गया cost of production, cost of production, ठीक है, समझ में आया। चलिए कितने हेडिंग निकाल लिया, एक दो तीन चार, चार हेडिंग हो गए, कितने बच गए, दो। चलो अगले हेडिंग की तरफ चलते हैं। अगले हेडिंग की तरफ, हेडिंग मैं बताऊंगा और इसके अंदर क्या काम होगा वो आप बताओगे, ठीक है ना। हेडिंग मैं बता देता हूं सर। अगला हेडिंग होता है कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड। अगला हेडिंग होता है कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड, मैंने लिख दिया सीओजीएस लिख दिया कॉस्ट ऑफ। लेकिन मुद्दे की बात है सर, यहां से यहां तक, अरे क्या हो गया, मुद्दे की बात है सर, यहां से यहां आने में कुछ तो करोगे, और वो क्या करोगे जल्दी बता दो क्या होगा, जल्दी बता दो यहां पे क्या होगा, क्या ऐसा करें कि सीओजीएस यानी कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड आ जाए, ऐसा क्या करें यहां पे, जल्दी बताओ, यहां जल्दी बताओ क्या करें sir. Cost of goods sold unsuitable, पता नहीं क्या बैक सेशन कुछ कुछ आ रहा है, ये आ गया जवाब सर। इसमें ओपनिंग एफजी ले लो प्लस और माइनस कर दो क्लोजिंग एफजी। बच्चे यहीं पे सबसे बड़ा क्वेश्चन के अंदर सबसे बड़ा यहीं पे होता है फेर हेर फेर, जब करेंगे तो देखेंगे एडजस्टमेंट यहीं लगता है इस वाले पोजीशन पे जाके, बाकी तो सिंपली ऐड करना है हमें। चलो सर इसके बाद इसको थोड़ा छोटा कर लें, पांच हेडिंग मैंने आपसे पूछे हैं, खत्म हो गया या एक और हेडिंग आएगा? छठा हेडिंग, छठे हेडिंग की बात मैं करूं तो छठे हेडिंग में क्या आएगा सर, आपका सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन, ठीक है, शॉर्ट में लिख लिया कोई बात नहीं। यहां आएगा आपका क्या, कमीशन, डिस्काउंट अलाउड, आपका कैरिज आउटवर्ड, ये आ गया कैरिज आउटवर्ड आ गया सर। इसको करने के बाद अगला हेडिंग कौन बताएगा, जल्दी बताओ अगला हेडिंग क्या होगा, बताइए अगला हेडिंग क्या है, अगला हेडिंग क्या है, जल्दी बताइए, बताइए अगला हेडिंग क्या है। बच्चे का जवाब आ गया, हिना का सबसे पहले जवाब आया। हिना ने बताया सर कॉस्ट ऑफ सेल आएगा, कॉस्ट ऑफ सेल्स क्या आएगा, कॉस्ट ऑफ सेल। यहां तक आपको समझ में आया? सिर्फ अभी तो हम हेडिंग हेडिंग ही समझ रहे हैं, ओवरहेड क्या है ये सारी चीजों को समझा, अभी और भी थ्योरी हमें समझना बाकी है। पहले यहां तक बताइए समझ में आया? कॉस्ट ऑफ सेल्स काफी बच्चों का आ गया, सारा का भी आ गया, अनुराग का भी आ गया, अफरीन का भी आ गया, काफी बच्चों का जवाब आ गया सर कॉस्ट ऑफ सेल्स, बिल्कुल सही। कितने हेडिंग हो गए टोटल? छह। पहला प्राइम कॉस्ट, दूसरा ग्रॉस फैक्ट्री, ग्रॉस फैक्ट्री और प्राइम कॉस्ट के बीच में कौन है? फैक्ट्री ओवरहेड। इसके बीच में कौन है इन दोनों के, इसके बीच में और इसके बीच में कौन है भैया? इसके बीच में, इसके बीच में कौन है? इसके बीच में ये है। अब इसके बीच में कौन है भैया? इसके बीच में ये है। यहां से यहां तक जाने के लिए आपको ये समझना होगा, यहां से यहां तक जाने के लिए ये समझना होगा, और यहां से यहां तक जाने के लिए आपको ये समझना होगा।
तो सबसे पहले क्या था, प्राइम कॉस्ट। प्राइम कॉस्ट के बाद gross factory, gross factory prime cost में फैक्ट्री ओवरहेड इन्वॉल्व होगा। फिर आएगा net net factory cost, net factory के कॉस्ट के पास क्या होगा, W I P. Net factory cost से फिर जाओगे आप कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन, उसके बीच में कौन होगा, admin expense. Admin cost of production के बाद जाओगे कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड, उसके बीच में कौन होगा, opening FG, closing FG. Last में फिर क्या करोगे आप, कॉस्ट ऑफ सेल्स, उसके बीच में कौन होगा, सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन। जो मैंने ये फॉर्मेट लिखाया, मैंने पूरी पूरी कोशिश करी है कि आपको थोड़ा समझ में आ जाए, और इसको याद करने से कुछ नहीं होगा, जितने हम क्वेश्चन प्रैक्टिस करेंगे 10 15 20 अपने आप ही याद हो जाना है। कहीं आप सोचो यार ये फॉर्मेट सर ने लिखवाया है तो ये याद कर लेंगे तो हमारा पेपर बहुत अच्छा चला जाएगा, इसको पहले हम याद कर लेते। तो कोई जरूरी नहीं है किसी को याद करना, बस एक से दो बार आपको पढ़ना है और वो चीजें आप क्वेश्चन जब प्रैक्टिस करोगे तो भले ही जब मैं पूछूं तो आप देख देख के बता दो मुझे, लेकिन जितने मैं क्वेश्चन कराऊं सभी को बताओगे तब जाके आप यहाँ पे कुछ ना कुछ सोल्यूशन मिल पाएगा। चलिए अब बता दीजिए, स्टार्टिंग में बच्चे कह रहे थे सर कुछ समझ में नहीं आ रहा, तो अभी हमने कॉस्ट शीट, हमारा चैप्टर बेसिकली यहां से स्टार्ट हुआ है जो हम प्रैक्टिकल करेंगे। इससे पहले जितने भी बातें करी हैं वो थोड़ा सा बेसिक सा बताने में हमारा टाइम गया है। BCom programme, BCom honours same syllabus है क्या? बिल्कुल एग्जैक्टली सेम सिलेबस है, कोई बदलाव नहीं है, बस क्वेश्चन मुश्किल आसान का फर्क है। मैं bcom ऑनर्स के सारे के सारे क्वेश्चंस कराऊंगा, प्रोग्राम के सारे के सारे क्वेश्चंस कराऊंगा। बिल्कुल मुझे पता है ट्वेंटी फर्स्ट मई से आपके एग्जाम स्टार्ट होंगे, इसलिए मैंने काफी सारे वीडियोस पहले से रिकॉर्ड कर लिए हैं जो कि आपको हेल्प करेगा जल्दी जल्दी सिलेबस खत्म करने में। जैसे जो होमवर्क दूंगा तो पहले क्या कर रहा था, होमवर्क सारा लिख रहा था, मैंने वो सारे क्वेश्चन अरेंज कर लिए, होमवर्क दूंगा और वो मैं वीडियो डाल दूंगा। यानी कई बार तो आपकी रेगुलर क्लासेस भी चलेंगी इसकी। सर आईबी की कौन सी, अभी आईबी वगैरह की बुक के लिए मुझे संडे तक का टाइम दो, क्योंकि मैं संडे मार्केट जाऊंगा। एक बार पब्लिशर वगैरह से मैंने फोन पे बात की, उन्होंने बोला एक बार आके देख लीजिए, तो मैं कवर फोटो वगैरह कैसे कैसे मिलेगा सारी चीजें हो जाएंगी। बिल्कुल जल्दी करवा देंगे। टेन ईयर शिवदास का ही आता है, एक नॉर्मल टेन ईयर है। अभी टेन ईयर में पेपर नहीं लगे हैं, अभी मेरे को करेक्शन करने नीचे रखा हुआ है तो वो भी आ जाएगा। आप मान के चलिए ना दस तारीख तक आपको सब चीजें होंगी और दस तारीख तक आपको सिर्फ मेरे नोट्स को फॉलो करना है। दस क्या पांच छह तारीख तक मान के चलिए आप। कॉस्ट शीट में, कॉस्ट शीट नहीं, कॉस्ट अकाउंट में कौन सी बुक लगेगी, कौन सी बुक लेनी है। एडिशन अभी मुझे भी फाइनलाइज नहीं है, आपकी बुक लगेगी महेश्वरी मित्तल। आप देखिए अब बहुत सारी बातें तो पूछ रहे हैं, मेरे बातें को किसी ने जवाब नहीं दिया। मेरा ये मानना है कि भैया ये समझ में आया कि नहीं आया, सवा घंटा हो गए मुझे क्लास लेते हुए, अगर ये भी नहीं समझा पाए तो फिर एक घंटा और लगाना पड़ेगा।
बताइए यहाँ तक क्लियर है? छह के छह heading, prime cost, gross factory cost, net factory cost, cost of production, cost of goods sold, cost of sales, clear है? तो हम आज की क्लास में इससे ज्यादा करूँगा तो थोड़ा कंफ्यूजन होगा। आपको क्या करना है, सबसे पहले ये वीडियो जो है एक से डेढ़ घंटे के अंदर आपके लाइव वाले सेक्शन में आ जाएगा और नोट्स है वो कल डल जाएगा या एक दो दिन अभी डिले रहेगा। आपने क्या करना है, ये वाले जितने भी हैं उसको जाके आराम से आपको पॉज करके आप ये फॉर्मेट लिखिएगा जरूर। कहाँ से आपको नोटिंग करना है वो भी मैं बता देता हूँ, मैंने बहुत सारी बातें बताई हैं। तो देखिए इसमें कुछ नोट नहीं करना, इसमें भी आपके नोट करने वाली कोई बात ही नहीं है, यहाँ भी कोई नोट करने की जरूरत नहीं है, ये भी कुछ नोट नहीं करना, ये समझाया, ये डायरेक्ट इनडायरेक्ट नोट नहीं करना भैया, ये भी आपके नोट करने के मतलब की बात नहीं है, ये भी नहीं है। इसके बाद ये समझाया भैया, ये देखो वही खर्चे समझा रहा था मैं, तो ये भी नोट नहीं करना आपको। आपको नोट यहाँ से करना है, सिंपल फेयर एकदम अच्छा सा रजिस्टर लेना है आपको और थोड़ा मोटा लेना क्योंकि इसके अंदर ज्यादा क्वेश्चंस होंगे। तो आप ये पूरा इस तरीके से करोगे। हाँ, अब इसके बाद ये आप करना चाहते हो कर लो रिवीजन पर्पस के लिए, अदरवाइज नो नीड। इन सभी को नोट मत करना, मैं पीडीएफ दे दूँगा, याद रहेगा वही इनफ रहेगा, क्योंकि वो चीजें मैं कराऊँगा जो कि आपके पास होनी चाहिए। दूसरी बात सर, अब इसके अंदर मेरा काम क्या है, फैक्ट्री ओवरहेड में तो मैंने पाँच बातें लिखी, लेकिन फैक्ट्री ओवरहेड में तो बीस बातें आ सकती है, तो उस बीस बातों को मैं यहाँ लिखूँगा तो एक दिन में फैक्ट्री ओवरहेड होगा। उसके मैं क्या करूँगा, पीडीएफ नोट्स, अब एक दिन मैं क्या करूँगा, यहाँ पे नोट स्लाइड लगा दूँगा अगली क्लास में और बता दूँगा फैक्ट्री ओवरहेड में ये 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 आ सकता है, बस आपको अंडरस्टैंड हो जाएगा। कई बार आप कंफ्यूज हो गए सर ये कहाँ आएगा, जैसे आप पी एंड एल बनाते थे तो आप पूछते थे सर कैरिज आउटवर्ड कहाँ जाएगा, ट्रेडिंग में जाएगा पी एंड एल में, तो वैसे ही लिस्ट मैं पूरी बना के दे दूँगा और आप वहाँ से भी ढूंढ के फिर क्वेश्चन आराम से कर पाओगे। ठीक है सर, मैंने तो नोट कर लिया। अरे इतनी जल्दी जल्दी कैसे नोट कर लिया? ठीक है, तो आप भी नोट करिए फटाफट, ऑफलाइन वाले बच्चे। इसकी बैटरी भी खत्म होने वाली है। सर कोर्स कब से स्टार्ट? आईबी, आईबी का ना आप मान के चलिए अभी वीडियो रिकॉर्ड कर रहे हैं तो वो तो रिकॉर्डेड ही लेक्चर होगा, तो बता दिया जाएगा, आप अभी टेंशन मत लीजिए। आईबी तो छोटा सा सिलेबस है, थ्योरेटिकल है पूरा। आईबी इंटरनेशनल बिजनेस आपका भी है।
ऑफलाइन का देखो मेरा कोई फिक्स नहीं होता कई बार ना, तो कुछ फिक्स नहीं होता, कैसे हो जाता है। वैसे तो मैं पीतम आ, शकूरपुर है यहाँ पे लेता हूँ, कई बार कहीं स्टूडियो से ले लिया, कई बार कहीं स्टूडियो से ले लिया। नहीं वर्षा आपका अभी आपने बोला कमेंट शो हो रहा है, अभी देखते हैं ऊपर आपका चला गया हो। वर्षा ने हैंड रेज किया है, दोबारा टाइप कर दो, ऊपर चला गया होगा। ये शकूरपुर है, near by Netaji Subhash palace. Course wise कब तक एंड हो जाएगा आपका? कोर्स वाइज एंड हो जाएगा ये अप्रैल में एंड हो जाएगा, मई तक नहीं जाएगा ये कोर्स। और आप बत, आप सभी बच्चों को इसका प्री रिकॉर्डेड भी मतलब मिल जाएंगे कुछ पार्ट्स, तो जल्दी हो जाएगा, जल्दी करना चाहिए। सर गुवाहाटी है, ओके। एडिशन वगैरह बुक का बस मुझे पांच तारीख संडे तक का वक्त दीजिए, संडे मैं खुद जाके जब तक नहीं देखूंगा मैं बोल दूं ये ले लो गलत हो जाएगा। मैं बुक यहाँ पे फ्रंट आपको दिखाऊंगा कि भैया ये बुक लेनी है, टेंशन मत लो। अरे पास पे इतने जल्दी आपने ज्वाइन किया है। कॉस्टिंग के अंदर जैसे एफएम का पेपर आप सभी बच्चों का गया है, अगर आपने शुरू से पढ़ा है तो ऐसे ही कॉस्टिंग का पेपर जाएगा। Paper as it is questions बताऊंगा, वही आते हैं उसी टाइप के। ना ये रहा, रिकॉर्डिंग भी सेम ही होगा। हाँ रिकॉर्डिंग बिल्कुल सेम, जैसे कुछ क्वेश्चंस मैंने होमवर्क में दिए उसका मैं रिकॉर्डिंग पहले से मैंने कर लिया कि क्या होमवर्क देना है। गुवाहाटी में महेश्वरी मित्तल, मैं लिंक दे दूंगा अमेज़न का हर बच्चों को पूछ के एक बार कि पब्लिशर से भैया जो लिस्टेड है लिंक से बच्चा बाय कर सकता है, और नियर बाय शॉप का भी बता दूंगा। एम एन अरोड़ा भी बुक है, लेकिन एम एन अरोड़ा मैं आपको पांचवें सेमेस्टर में लगवाऊंगा, अभी आपको महेश्वरी मित्तल है। बिल्कुल लीव कर सकते हैं, क्लास नोटिंग हो गया हो तो ठीक है। तो आपको अच्छे से बस रिमाइंड करना है, रिलैक्स माइंड होके कोई टेंशन नहीं लेना, और इसको अच्छे से बस नोट कर लेना, और कोशिश करिएगा हेडिंग को एक अलग पेन से लिखें और बाकी जो है अंदर के कंटेंट को अलग पेन से, बिल्कुल साफ सुंदर दिखना चाहिए ताकि आपका भी पढ़ने का मन करे। अगली क्लास के अंदर यानी नेक्स्ट क्लास आपका सैटरडे है, हम इसके प्रैक्टिकल क्वेश्चंस करना स्टार्ट कर देंगे। तो ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thank you so much, good night, take care. अगली क्लास में हम इसके प्रैक्टिकल क्वेश्चन स्टार्ट करेंगे। हाँ बिल्कुल लाइव में पूरा कोर्स होगा।